सोशल मीडिया ने आज की मोडर्ण जिन्दीगी को पिशले 10 से 15 सालों में बिलकुल बदल दिया है आज हर कोई दोहरी जिन्दीगी जिता है एक सोशल मीडिया पर दिखाने के लिए तो दूसरी असल लाइफ होती है जो बिलकुल अलग होती है और यही वज़ा है कि कई लोग अब इससे उपी गए हैं और इसके उप्योग से बच रहे हैं क्या आप भी सोशल मीडिया से परिशान हो गए हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि इसी सोशल मीडिया से कई फायदे भी हो सकते हैं सोशल मीडिया एक व्यापक पैमानी पर फैला हुआ प्लेटफोर्म है जहां लगभग हर इंसान किसी ना किसी रूप में मौजू थे आज यो फैस्बूक, वाटसेप, ट्वीटर, इंस्टाग्राम, लिंक्डिन, यूट्यूब, टेलिग्राम जैसे अनकिनत एप अपनी उंगलियों की नौक पर है इनमें अधिकतर फ्री होते हैं जो सभी के पहुच तक होते हैं इनके गलब इस्तमाल का तो बोल पाला है क्यों सकते हैं देखे ये रिपोर्ट अगर आप कोई बिजनसमें है या फ़र आप किसी प्रकार का प्रचार करना चाहते हैं तो सोशल मीडिया एक ताकतवर उजार हो सकता है इनसे जुड़े लाखों लोग तक आपका प्रचार पहुच सकता है जिससे कम समय में आप अधिक मुन सेकंडों में जोड सकता है आजकल बेटी विदाखोरी के साथ ही सेलफी भेजती है एक बच्चा घर से निकलते ही वीडियो कॉल करता है एक बेटा विदीश में बैठ कर भी मा के साथ वीडियो कॉल के मात्यम से चाय पी सकता है जिससे अपनों के सकुषल होने का समाचार भ अपने जुनून को खो दिया है जैसे किसी को गाना गाना पसंद है तो किसी को कविताय लिखना पसंद है ऐसे में आप सोशल मीडिया प्लैटफॉर्म्स का वाइदा उठा सकते हैं और अपनी कला का प्रदर्शन कर सकते हैं अगर आप बारल हो गए तो आपका जुनून भी आमदानी के रूप में बदल सकता है आजकल सोशल मीडिया के कारण टीवी का प्रचलन भी कम होता जा रहा है क्योंकि इन सभी एप के जरीए आपको दुनिया पर की खबरे सेकंडर सेकंड मिल सकती है जिससे आप विधिक प्रकार की जानकारी से अगत होते रह रहे है अगर आप अपनी असल परिस्तितियों से विचली थे और मानसिक रूप से तनाऊ के हैं तो ऐसे कई एप है जिनसे आप तनाऊ मुक्त हो सकते हैं आप ध्यान और यूग के वीडियो देख सकते हैं कोई आद्यात्मिक दर्शन कर सकते हैं झाल झाल